पत्नी सानिया और बेटे इजहान के चलते शोयब मलेक ने छोड़ा क्रिकेट नहीं होंगे इस लीग का हिसा पाकिस्तान के स्टार खिलाडी शोयब मलेक अब टीठट लीग में खेलते नजर नहीं आएंगे कुछ खास वजहों से उन्होंने इस बार टीठट लीग में हिसा लेने से मना कर दिया है मलेक ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर एक भावक पोस्ट के जरिये दी शोयब में ट्विटर पर लिखा समझ सकेंगे बता दें कि शोयब मलेक टीठटली के दूसरे सीजन में पंजाब लीजिन की तरफ से खेलने के लिए तैयार थे लेकिन पतनी सानिया और बेटे इजवान को समय देने के कारण वो नहीं खेल पाएंगे याध हो की 29 अक्टूबर को शोयब मलेक की पतनी सानिया मिर्जा ने अपने बेटे को जन्म दिया याध हो की 12 अप्रेल 2010 को शोयब मलेक ने भारतिय टेनी स्टार सानिया मिर्जा से शादी की थी गौर तलब है कि शोयब मलेक लेमिटेट ओवर क्रिकेट में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के नियमित और महत्वपून खिलाडी है रविवार को ही वन डे सीरीज खत्म हुई है इसके बाद पाकिस्तान और नियूजीलेंड के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज भी खेली जाएगी जिसमें शोयब मलेक शामिल नहीं है बता दें की 21 नवंबर से 2 दिसमबर तक टीठर क्रिकेट लीग शारजा क्रिकेट स्टेडियम में खेली जाएगी जिसमें पाकिस्तान की स्टार खिलाडी शोयब मलेक हिसा नहीं लेंगे